जैंए meglio, आज हम नापने जा रहे हैं SAC-GD की रहाएं हमारे पास है SAC-GD का पूरा बैच उन सभी की हाइट, क्योंकि SAC-GD में आपको बता दें कि जो आपको मेल की हाइट होती, वो 170 cm होती है और जो गल्स की हाइट होती है, वो 157 cm होती है तो हमारे पास SSC GD का बैच है हम आपको बताएंगे क्या होता है खड़ा होने का तरीका और कैसे आप हाइट में पास हो सकते हैं अगर माइनर हाइट आपकी कम है तो किस तरह से क्या करना है पूरा तरीका आपको इस वीडियो पर बताये जाएगा तो पूरा वीडियो पूरा इस्ट्रेट रखना होता है और निगा आपको एकदम सामने रखनी है वहां पर जब भी आप जाएंगे तो यह जो जूड़ा उड़ा होता है यह तो क्या करते हैं वो लोग खोल देते हैं इसके बाद आपको आउट कर देंगे या परेसान भी कर सकते हैं तो इस तर एकद कर सकतीで एकक्या एकद कर सेट पाइस एकद बाद उमीर प्राचर एक कर सिसेथाएंगे तो इकद 142िर Oh और यकद दॉक्त tissu ऑंग्डत कर सेट जाँ शडिंगियों नूसे एकद पाइस एकद 202 आख कर दो देखत yum येंदी कर स्सेटर्ट पाइस जिसेएएंगे टो कि ऐसे कि एक सो बांसाइट पोईट था है कि ऐसो इंसरी कोईट थाइप एक सो अध्था तामण कोईट थाइप प्रग तो बड़ी कि एकसो सथामण 156.5 155 169 162.5 163 169.5 169 164.5 107.5 169 155 188 183.5 114 156 169 178 आपने देखा ये था तरीका हाइड का अगर आप बिल्कुल एक दम बॉड़ी को इस्टेट करके रखते हैं एड़ी पंजे को जोड के रखते हैं और निगा आपको एकदम सामने रखनी है तो कभी भी आप हाइट पे फेल नहीं हो सकते हैं लेकिन अपने आपने जराशिला परवाई की ऐसे किया या बॉड़ी को डीली छोड़ दिया तो 0.5 हाइट आपकी कम हो जाएगी जिससे आप अनफिट हो सकते हैं तो जिनकी माइनर पे हाइट कम होती है तो उनको बहुत ही सावधानी बरतनी है और इस तरह से आप अगर वहाँ पे नपाएंगी तो आप कभी भी अनफिट नहीं हो सकते हैं जैहिंद जैवारा